आज हम लोग हिंदी बुक में पाठ आठ कौन की रीडिंग लगाएंगे यह एक कविता है जिसका सीरसक है कौन हम परते हैं आप भ्यान से सुरेंगे इसी तरह से आप भी चार-पांच बार स्पस्ट और साप चालन करके परेंगे किसने बटन हमारे कुतरे किसने से आई को बिखिलाया कौन चट कर गया दुबकर ुबकर घर बर में अनज बिखलाया दोना खाली रह गया कौन ले गया उठा मिठाई दो टुक्रे तस्वीर होगई किसने रसी काट भाई कभी कुटर जाता है चप्पर कभी कुटर जूता है जाता कभी ख़ीता पर बनाती अंजाने पैसा गिर जाता इसने जिल्द काठ डाली है विखर गए पोथी के पन्ने रोज तांगता दोदो कर मैं कौन उठा ले जाता चंदे है कुटर कुटर कर कागल सारे कदी से रदी से घर को भर जाता कौन कवारी है जो कूरा दुनिया भर का घर भर जाता कौन रात भर गर्बर करता हमें नहीं देता है सोने खुर्खुर करता इधर उधर है दूढ़ा करता चिपशिप कोने रोज रात भर जगता रहता खुर्खुर इधर उधर है धाता बच्चों उसका नाम बताओ कौन सा लाड़त यह है या कर जाता सुहन लाल दिवेडी की इस कविता में चुहा के बारे में बताया गया है आपक क्वाल उठाया है कभी ने और उसके कारणामे को उसके करतबे को बताया है तो क्या क्या करता है और आप से पूछा जा रहा है कि आप बताइए इसको पर करके कि यह काम कौन करता है तो निश्य ही चुल काम बताया है यह तो चुह का काम है इसलिए चुहा ने ऐसा किया होग चुहा ही कर सकता है ये बतन कुतर देता है स्याही को बिखरा देता है और अनाज को बिखरा देता है मिठाई दोना में से उठा कर ले जाता है और दोना खाली रह जाता है तस्वीर पर चर जाता है रसी काट कर तस्वीर किरा देता है कभी चपल कुतर देता है, कभी जूता कुतर देता है, कभी कपड़े के गल्ले को काट देता है पैसा नीचे गिर जाता है कभी किताब की जिल्द काट डालता है, कभी पन्ना काट डालता है और छन्ना को बार बार हम दोग कर टांगते हैं उसको भी उठा कर ले जाता है कहीं न कहीं ठेक देता है का अगर सारे कुतर कुतर कर पूरे घर में रद्धी भर देता है या कौन कवारी है जो दुनिया बर का कूड़ा घर में फर जाता है राद बर या गरवर करता रहता है हमें शोने नहीं देता है और खुर-खुर करके इधर उधर कोने कोने में चिपता रहता है राद बर खुर जगता है खुर-खुर-खुर-खुर इधर उधर करता रहता है बच्चों तुम इसका नाम बताओ तो आप समझ गए होंगे या तो चुए का काम है चुआ करता है तो रीडिंग और सारांस आप याद कर लेंगे धन्यवाद